Abhishek ने सीधा मुंह पर जो है दोस्तों Bewakoof और गधा एलविश को कह दिया है। चलिए बात करते हैं कि आखिरकार ऐसा हुआ क्यों है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो आज घर के अंदर एक ऐसी कॉन्वर्सेशन हुई जिसमें एलविश ने pooja bhatt को शामिल कर लिया। pooja bhatt को मौका चाहिए होता है कि वो किसके साथ मिलकर भाई अभिषेक को नीचा दिखा सके, और आज ये मौका उन्हें मिला क्योंकि एलविश भी थोड़ा अगेंस्ट नजर आ रहे थे अभिषेक के। बहुत सारी चीजें एक्चुअली हुआ क्या है कि एलविश के अंदर बहुत सारी चीजें भर चुकी है जो ऐन वक्त पर उन्होंने कही नहीं है, और अब वो सारी एक साथ बाहर निकल रही हैं। तो अब समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार होगा क्या। और pooja bhatt ने उसका पूरा फायदा उठाया और आग लगाई दोनों के बीच, और अभिषेक को नीचा दिखाया और एलविश को बड़ा दिखा दिया वहां पे, और उनकी दोस्ती को चकनाचूर कर दिया। उसके बाद जो है एलविश वहां से उठकर बाहर आते हैं अभिषेक के पास, और आते ही अभिषेक जो है कहते हैं कि भाई तेरी Gadhe जैसी सोच है, सबसे बड़ा Bewakoof है तू, मैं तेरे मुंह पर बोलता हूं, अगर तुझे लगता है कि हम जो है चीजों में अननेसेसरी ओपिनियन देते हैं तो तू मेरे को मुंह पे बोलता, अगर कोई भी बात थी तो तू मेरे मुंह पर आकर बोलता, ना कि बेबिका और pooja bhatt के सामने वो डिस्कशन तू करता। तुझे अगर मेरी बातें बुरी लगी थी, अगर तू मुझ पर मेरे सामने आकर वो चीजें कहता तो मुझे बहुत अच्छा लगता, लेकिन ये जो तूने किया ये बहुत ही हर्टफुल था। जिसके बाद जो है एलविश ने अभिषेक से कहा कि मैं फ्रेंडशिप की रिस्पेक्ट करता हूं और मैं तुझे राइट भी देता हूं कि तूने मुझे इस तरीके से गधा बोल दिया या Bewakoof बोल दिया, लेकिन ये तू भाईचारे में बोल सकता है, तेरे अलावा अगर ये बातें कोई और बोलता तो अभी तू नजारा देखता। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरीके की चीजें हो रही हैं एंड समझ में नहीं आ रहा भाई इसमें क्या किया जाए और क्या ये कहानी शांत होगी। कमेंट्स में बताइए जरूर क्या लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।